मैं सभी का स्वागत करता हूं physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। आज हम लोग rotational dynamics का eklavya batch में लास्ट का लेक्चर्स लेने जा रहे हैं। इसके बाद एमसीक्यूज की प्रैक्टिस होंगी और क्लास 11 के एक चैप्टर उठा के हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। अब थोड़ा फास्ट होगा, पहले थोड़े धीमे धीमे चल रहे थे, लेकिन अभी थोड़ा सा हम लोग फ्लो में आने वाले। तो सबसे पहले बच्चों eklavya batch में mhtcet NEET 2021 के लिए rotational dynamics part 10 kinetic energy of rolling motion speed and acceleration की बात करते हैं। सिंपल सी बात है बच्चों, kinetic energy of rolling motion की बात कर रहे हैं हम लोग, और सिंपल है Rolling Motion. सबसे पहले हम लोग हेडिंग लिखना चाहते हैं Rolling Motion कैसे हो रहा है। बच्चों हमारा कोई भी जो चक्का हो या टायर हो, वो टायर चलता है ऐसे। ये देखो, ये ए था, ये बी पॉइंट था, ये बी आ गया ऊपर ए, कैसे जूम, ये जूम ऐसे देखो ना, ए आ गया बी के नीचे। लेकिन बच्चों यहां का ए का पार्टिकल यहां पे नीचे आ गया, बॉटम में आ गया, और ए वाला पार्टिकल बी के जगह पे गया है। मतलब ये सर्कुलर मोशन जैसे मोशन हो रहा है, मतलब उसको रोटेटिंग मोशन कह सकते हैं, रोटेट हो रहा है। और ये यहां पे जो सेंटर है वो सेंटर अपनी ही जगह पे है, वो हिल रहा नहीं है, सेंटर अपनी ही जगह से स्ट्रेट लाइन चल रहा है। मतलब बच्चों kinetic energy of rolling motion, ये दो मोशंस का एडिशन है, एक है ट्रांसलेशन मोशन प्लस एक रोटेटिंग मोशन, ऐसे दो मोशंस हो रहे। ये चीजें हमारे पास मौजूद है बच्चों। ये ट्रांसलेशन मोशन, लेकिन ये काइनेटिक एनर्जी का, और ये जो है kinetic energy of rotating motion. बच्चों हम लोग लिख सकते हैं kinetic energy of rolling motion is equal to translation motion के लिए फार्मूला बचपन से लिखते आ रहे हाफ एम स्क्वायर, और इसका फार्मूला रोटेटिंग का अब भी निकाल के दिया आई ओमेगा स्क्वायर। यही है बच्चों kinetic energy of rolling motion. दो मोशन यहां पे ऐड हो रहे, दिख रहा है बच्चों सभी को। एक है स्ट्रेट लाइन में मूव होना, उसको कहते हैं हाफ एम स्क्वायर, और जो रोटेट हो रहा है जुम जुम जुमा जुम जुम जुमा, ये हो रहा है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। बात तो सही है सर, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन हम लोग थोड़ा सा अलग फॉर्म में फार्मूला चाहते हैं, उसको कैसे लिख सकते हैं sir? Kinetic energy of rolling body is equal to half m v square as it is रखते हैं, हाफ एम के स्क्वायर और ये v square by r square. नहीं, कुछ गलत हो रहा है, v is equal to r omega v by r correct है, ओमेगा। देखो बच्चों omega relation between linear velocity angular velocity के फार्मूले के थ्रू ओमेगा की वैल्यू पुटअप की। I is the moment of inertia, क्योंकि ये बॉडी के ऊपर डिपेंड है, एम के स्क्वायर, देखो एम के स्क्वायर लिखा है आई के जगह पे। चलो मैं कॉमन निकाल रहा हूं बच्चों, half m v square common, यहां पे वन, देखो half m square common, half बाहर है, एम बाहर है, वी बाहर है, बचा कौन है बच्चों, के स्क्वायर बाय आर स्क्वायर। ये है kinetic energy of rolling motion in the term of, in the terms of linear velocity, मतलब v के फॉर्म में ओमेगा टर्म को खा लिया बच्चों हम लोगों ने। किसी ने कहा है कि सर हम लोगों को यही formula in the term of angular velocity लिख के दो, तो इसी फार्मूले को हाफ यहां पे v के जगह पे r ओमेगा डाल सकता हूं और ऐसे ही m omega square r square plus k square ये फार्मूला लिख सकता हूं in the term of, in the term of बच्चों किसके, एंगुलर वेलोसिटी। सेम फार्मूला है ये और ये, ये लीनियर वेलोसिटी v के फॉर्म में, ये ओमेगा। नहीं आता है तो बच्चों सॉल्व करके देखो, v के जगह पे डाल दो यहां पे r ओमेगा स्क्वायर, तो ओमेगा बाहर, r वन आर, यहां से r, r मर जाएगा, r को अंदर लिए तो ये सिंपल से चीजें आना चाहिए। यही है बच्चों Rolling Motion का formula, kinetic energy of rolling motion. दोनों को दुआओं में याद रखना, ये तीनों रखो नहीं तो एक, ये दो, ये तीन फार्मूले। सही बच्चों, बढ़ना आगे हम लीनियर Acceleration एंड जो भी लीनियर Acceleration का फार्मूला देखेंगे उसको नोट डाउन करना है। चलो फटाक से दिखाई दे रहा है आप लोगों को। नेक्स्ट देखते बच्चों लीनियर Acceleration एंड Speed दोनों भी निकालनी है। प्योर Rolling Motion हो रहा है इसका इंक्लाइंड प्लेन पे, मतलब बच्चों यहां पे किसी ने रिंग रख दी, जुप नीचे आएगी तो वो रोलिंग हो रहा है ना, मतलब बच्चों ये सेंटर स्ट्रेट लाइन चल रहा है और बाकी पार्टिकल मूव हो रहे हैं रोटेट नीचे नीचे। बात समझ में आ रही? ऐसे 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 ऐसे, ऐसे करके आगे, तो ये डिस्प्लेसमेंट यस करेगा। पहले यहां पे पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगी, उसकी potential energy is convert into the kinetic energy होगी, लेकिन ये प्योर Rolling Motion में, मतलब बच्चों आप लोग ये पोटेंशियल एनर्जी को कन्वर्ट कर रहे हैं काइनेटिक एनर्जी में, वो भी Rolling Motion. अरे यहां पे पोटेंशियल एनर्जी होगी ना, जो भी रिंग रखो, डिस्क रखो, स्पीयर रखो, तो ये जूम नीचे आती है, तो potential energy convert into the kinetic energy. चलो पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला एम जी एच है बच्चों, और इसका फार्मूला अभी अभी देखा, half m v square one square plus k square by r square. M से एम को मार दो, ये टू इधर आने वाला है, twice g v square one plus k square by r square. शायद बच्चों इसको नीचे ले सकता हूं, तो v square is equal to twice g h, ये नीचे आ रहा है तो one plus k square by R square. शायद बच्चों इसका स्क्वायर गया तो ये रूट में आने वाला है। वाह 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 वाह, ये स्पीड मिल रही है इंक्लाइन प्लेन पे, दिखाई दे रहा है बच्चों सभी को इंक्लाइन प्लेन पे कितनी स्पीड होती है कोई भी चीज की, कोई भी मतलब ring, disc, sphere, hollow sphere, तो twice root of twice G H one plus K square divide by R square. बच्चों ये जो है ना, ये इसके रेडियस ऑफ गायरेशन के ऊपर डिपेंड करती है कि हमारी स्पीड कितनी है और कितनी नहीं है। ये के की वैल्यू हम लोगों को पता होती है, K is the radius of gyration. बहुत बढ़िया sir, same to same sir, जैसे आपने ये निकाला वैसे ये निकाल सकते हैं। Acceleration बिल्कुल जैसे कि स्पीड निकाली मैंने, देखो स्पीड बोला था, स्पीड निकाली, अब Acceleration निकाल के दिखाओ। बच्चों मुझे बताओ, अगर ये एच निकालना है तो ये अपोजिट साइड है, तो अपोजिट साइड के लिए हमारे पास साइन थीटा लिखते हैं, अपोजिट डिवाइड बाय हाइपोटेनियस। तो एच इज इक्वल टू मुझे लगता है यहां पे यस साइन थीटा लिख सकता हूं। क्या मुझे निकालना क्या है? यस निकालना है, डिस्प्लेसमेंट निकालना है, क्या क्या निकालना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, यस निकालना है, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो कर सकते हैं, यस भी निकालना है तो एच बाय साइन थीटा, समझे ना। अरे यस निकालना था, ये कितना डिस्प्लेसमेंट कर पा रहा है, बहुत बढ़िया सर। मेरे पास थर्ड काइनेमेटिकल इक्वेशन है, v square minus U square is equal to twice A S. सही है बच्चों, फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो है, तो v स्क्वायर ये इक्वेशन बनेगा ट्वाइस ए एस। मुझे Acceleration निकालना है तो v स्क्वायर डिवाइडेड बाय ये आएगा नीचे ट्वाइस एस। कोई शक है बच्चों? मुझे Acceleration निकालने के लिए कहा, इसलिए एक को मैं बाजू निकाल रहा हूं, तो ए वी का स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर मतलब रूट के बाहर आएगा, तो ये होगा twice G H one plus K square divide by R square. बात समझ में आ रही है? Twice G H one plus K square divide by R square. ये बाकी बचा है बच्चों मेरे पास एक, देखो ये v की वैल्यू ये टू और s क्या है मेरे पास, तो s की वैल्यू ये है h divide by sine theta. मेरे ख्याल से ये से ये मर गया, टू से टू, h से h मरेगा, ये ऊपर जाने वाला है, डिवाइड का डिवाइड ऊपर, तो g sine theta one K square divide by R square. तो ये मिला मुझे Acceleration, ये मिली है स्पीड या Acceleration, दुआ में याद रखना। ये फार्मूले दोनों भी अच्छी तरह से याद होना ही चाहिए मेरे भाई लोग, अदरवाइज फंस जाओगे। जैसे कि किसी ने सॉलिड स्पीयर कहा तो उसकी वैल्यू देखो, सॉलिड स्पीयर, इसके लिए बच्चों K square by R square की value five by two by five होती है, आई थिंक, है ना, टू बाय फाइव होती है। तो ये आप लोग वैल्यू निकालोगे तो स्पीयर का Acceleration कितना होगा निकाल सकते हैं। देखो ए ये है जी साइन थीटा, मैं ब्लैक पेन से लिखता हूं नहीं तो दोबारा कमेंट आती है कि सर दिख रहा नहीं है। वन ये टू बाय फाइव, क्या करोगे बच्चों, जी साइन थीटा, ये हो रहा है पांच साइन, ये ये मिलेगा। किसी ने कहा कि सर सॉलिड स्फीयर का वेलोसिटी बताओ, तो v is equal to the root of twice g h divided by one ये टू बाय फाइव, तो v is equal to देखो ट्वाइस जी एच, यहाँ पे सेवन बाय फाइव, तो फाइव ऊपर गया तो बच्चों root of ten g h by seven. ये सवाल एमसीक्यूज में होते हैं आपके पास। किसी के भी, किसी ने कहा है कि सर रिंग का बता दो, रिंग, रिंग के लिए ओनली वन होता है के स्क्वायर बाय आर स्क्वायर की वैल्यू, के स्क्वायर बाय आर स्क्वायर की। किसी ने ये देखो, ये रिंग के लिए डिस्क का कहा के स्क्वायर बाय आर स्क्वायर के तो वन बाय टू, ये वैल्यू याद होना चाहिए अगर ये, क्योंकि बच्चों आपकी बुक्स में इसमें ज्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दिया गया है। आज इसके बाद में भी बच्चों जो फार्मूलेज है वो फार्मूलेज को याद करना, रेशियो निकालना आना चाहिए, total kinetic energy, translation, kinetic energy, rotational kinetic, इनका रेशियो, ये भी आपको one is to K square by R square is to one plus K square by R square है ना, लास्ट में दिया है आपको, उस फार्मूले को थोड़ा सा देखना पड़ेगा। कुछ नहीं, मैंने ऑलरेडी आपको कंटेंट दिए हैं, उस कंटेंट का यूज करना। मैं कुछ एनालॉजी बताऊंगा ताकि आप लोगों को फार्मूले कैसे, मैं कुछ एनालॉजी बताऊंगा जो बहुत ही इजी और सिंपलेस्ट वे से बच्चों। यहां पे हम लोग लिखेंगे लीनियर के फॉर्म, और ये रोटेशनल के लिए एंगुलर लिख रहा हूं, कुछ लोग रोटेशनल लिखे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। देखो डिस्प्लेसमेंट के लिए यस और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के लिए थीटा, लीनियर वेलोसिटी v और इसका फार्मूला होता है ds by dt। Angular velocity के लिए ओमेगा, इसको लिखते हैं d theta by dt। Similar है, एस के जगह पे थीटा, बस बाकी कुछ नहीं। लीनियर Acceleration यहां पे होता है वेलोसिटी चेंज होना, है ना। एंगुलर Acceleration देखो डी वी के जगह पे ओमेगा लिखना है, बस बाकी सेम है। मेरी बात समझ में आ रही है? सिंपलेस्ट वे बच्चों, इसमें कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है। मोमेंट ऑफ मास के लिए M, moment of inertia I इस्तेमाल करते हैं, मतलब जब यम आता है तब हम लोग आई इस्तेमाल करेंगे, आई। बात समझ लो बच्चों, बहुत इजी वेस्ट है। Linear momentum is equal to mass into velocity, तो एंगुलर मोमेंटम के लिए एल, मास के जगह पे आई और वी के जगह पे ओमेगा। देखो मेरी बात समझ में आ रही है, सेम फार्मूला है, बस ये लीनियर के लिए बच्चों और ये एंगुलर के लिए बस इतना ही फर्क है बस। फोर्स क्या होता है? चेंज इन मोमेंटम, पढ़ा है ना हम लोगों ने, अरे न्यूटन्स लॉ बच्चों। फोर्स के जगह पे हम लोगों को लिखना पड़ता है, ऐसे लिख के दूं आप लोगों को, फोर्स के जगह पे टाउ लिखेंगे, टाउ।
समझे? और इसका फार्मूला एम ए, तो देखो इसके जगह पे हम लोग लिख सकते हैं एम के जगह पे, मास के जगह पे आई लिखना है और ए के जगह पे हमने अल्फा लिखा है, बस। मेरी बात समझ में आ रही है? चलो फोर्स क्या होता है? चेंज इन मोमेंटम। तो देखो एफ के जगह पे टाउ, यहां पे डीएल बाय डी टी, क्यों समझ में आ रहा है ना? अरे पी के जगह पे एल लिखने का तरीका होता है, बस ये इस चीजों को समझना है बच्चों आप लोगों को, बाकी कुछ नहीं है, टॉर्क है आपके लिए। वैसे ही वर्क के लिए देखो, वर्क वर्क ये वर्क है तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट है, इधर लिखेंगे ये लीनियर के लिए है और ये एंगुलर या रोटेशन बोलो, तो वर्क फोर्स के जगह पे ये और ये डिस्प्लेसमेंट के जगह पे थीटा। बस इन चीजों को आप लोगों को अच्छी तरह से जानना है, बाकी दूसरा कुछ नहीं है, ठीक है। एक पावर का फार्मूला है फोर्स इंटू, आप लोगों को लिखना पड़ेगा यहां पे वी, वेलोसिटी है ना, सॉरी वेलोसिटी। तो यहां पे पावर के लिए हम लोग लिख सकते हैं टाउ और ये ओमेगा, बस। इसके लिए ऐसे भी लिखते हैं ना D W by D T, तो ये भी formula D W by D T है, सेम है। देखिए बात समझ में आ रही है? तो ये इसकी एनालॉगी है। ये लीनियर में जब कोई चीज गोल रोटेट होती है तो ये लिखना है, बस इतने बात ध्यान रखना है। उसके बाद में बच्चों आप लोगों के बुक्स में ये दे वाला है पैराग्राफ, ये मैंने कुछ बहुत सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी न्यूमेरिकल लेते वक्त और क्वेश्चन पढ़ाते वक्त आप लोगों के सामने मैंने प्रेजेंट किए थे। ओनली आप लोगों को थोड़े से फार्मूले यहाँ पे देखना है, और वैसे ही आप लोगों को जब भी एमसीक्यूज आएंगे तब मैं आपको ये कवर करके देने वाला हूं, एमसीक्यूज की एक सीरीज लेने वाला हूं उसके बाद में। तो नोट डाउन करें, हम लोग अभी एमसीक्यूज को आगे देखते हैं। कुछ एमसीक्यूज को खुद को सॉल्व करके देखना भैया, बिना देखे हुए, कोई फार्मूले का यूज करना नहीं है ज्यादा, आप लोगों को थोड़ा दिमाग चलाना है बस, ठीक है। तो सबसे पहले सबसे फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है आपके लिए बच्चों, uniform round body radius R mass m and moment of inertia I rolls down without slipping. Slip हो रही है क्या? नहीं। Incline plane making an angle theta कर रहा है with the horizontal, then the acceleration is. तो इसका Acceleration क्या होगा? मैं थोड़ा सा यहां पे मार्कर चेंज करता हूं क्योंकि मार्कर थोड़ा सा काम नहीं कर रहा है। तो सभी बच्चे के सामने ये सवाल है, फटाक से सॉल्व करना है। मैं आपके लिए दे रहा हूं यहां पे कुछ टाइम, तो ये आपका टाइम करेंगे यूज, जल्दी से फटाफट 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 करने के लिए सॉल्व। तो सबसे पहले बच्चों एक उन्होंने कहा है कि इंक्लाइन प्लेन ले दो, यहां पे कुछ एंगल तैयार कर रहा है या हॉरिजॉन्टल, देखो ये हॉरिजॉन्टल रोड का हॉरिजॉन्टल सरफेस है ये, ठीक है, ये हाइट है बच्चों, ठीक है, और यहां से वो चीज जा रही है। चलो तो आपके पास फार्मूला रहा है A is equal to G sine theta one plus K square divide by R square. कोई शक है? आई मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने का फार्मूला होता है radius of gyration M K square, तो के स्क्वायर की जगह पे आई बाय एम डाल सकते क्या? आई बाय एम डाल दो बच्चों, कितना सिंपल है देखो, G sine theta divided by one plus K के जगह पे I by M, I by M और आर स्क्वायर ऑलरेडी खत्म, किस्सा हो गया बच्चों। इतने सिंपल क्वेश्चंस, वो भी ए आई ट्रिपल ई एग्जाम, मतलब जे डबल ई का पहला जो सेशन था वो ए आई ट्रिपल ई था। जी साइन थीटा वन प्लस है ना I M R square, A option is correct है। कोई शक है भैया? बात समझ में आ रही है? ठीक है, ओके। उसके बाद में बच्चों नेक्स्ट सवाल है आपके लिए सेकंड, ये the speed of homogeneous solid sphere after rolling down an inclined plane of vertical height h from rest without slipping. लेकिन बच्चों इस पे सॉलिड स्फीयर वर्ड इंपॉर्टेंस क्या है? सॉलिड स्फीयर ये बहुत ही इंपॉर्टेंस वर्ड है आपके लिए, इसलिए इस शब्द पे आप लोगों को थोड़ा सा गौर करना है। तो हम लोगों को निकालना क्या? स्पीड, और स्पीड का फार्मूला है रूट ऑफ, देखो twice G H one plus K square by R square. दिखाई दे रहा है, नहीं तो बाद में बच्चे कमेंट करते इसलिए बता रहा हूं, बाकी कुछ नहीं, बड़ा बड़ा लिख रहा, बड़ा बड़ा। लेकिन बच्चों आप लोगों को सॉलिड स्फीयर के लिए ये चीज पता होना चाहिए, K square by R square की वैल्यू टू बाय फाइव है। कैसे फार्मूला है बच्चों ये, ये पता होना चाहिए, क्योंकि moment of inertia two by five M R square होता है, इससे ये वैल्यू निकलती है। ठीक है, लगे तो हाथों हाथ निकाल के दे रहा हूं। M K square is equal to I moment of inertia के फार्मूले के form two by five M R square. देखो एम से एम मर गया, के स्क्वायर ये आर नीचे आएगा तो टू बाय फाइव वैल्यू, ऐसे वैल्यू निकालते। I is the moment of inertia passing through the centre, कोई चीज सेंटर से पास हो तो ये फार्मूला इस्तेमाल करते हैं। ये दिमाग चलाना आना चाहिए बच्चों, यही प्रेजेंस ऑफ माइंड है। चलो फिर डाल देते सर we, यहां पे twice G H one plus इसके जगह पे टू बाय फाइव, तो v is equal to, मेरी बात समझ में आती होगी, टू जी एच ये सेवन बाय फाइव, समझे, फाइव वन जा five plus two seven by five, five ऊपर गया तो फाइव टू जा ten G H by seven, ten G H by seven. ये ऑप्शन दोनों भी ए ही ऑप्शंस थे। इतने सिंपल बच्चों ये क्वेश्चंस आ चुके हैं आपके पास। अगर कोई बुक्स ऑफ पास्ट ईयर एमसीक्यूज की प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर देख लेना, ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंस है, दिमाग चलाना पड़ता है बच्चों, बाकी कुछ नहीं। नेक्स्ट दो सवाल आपके सामने, ये तीन नंबर का सवाल है, सॉरी और ये चार नंबर, दो सवाल से आपके स्क्रीन पे आपको दोनों को भी सॉल्व करके देखना है, तो फटाक से आंसर निकालने की कोशिश करना है। चलो बच्चों नेक्स्ट सवाल मैं सॉल्व करके दे रहा हूं, आपको पॉज करके वे आपको खुद को ऑनेस्टली सॉल्व करके देखना है। देखो, a loop and disc have same mass and roll without slipping with the same linear velocity v, if the total energy of the loop is 8 joule. Kinetic energy निकालनी है डिस्क की, मस्ट बी कितनी होगी, मतलब इस रिंग रखिए जूम, तो इस रिंग की काइनेटिक एनर्जी निकालनी है डिस्क की, सॉरी डिस्क की निकालनी है। ये थीटा एंगल है, ये तो सबको पता है, हाइट एच है। तो यहाँ पे लूप मतलब रिंग, लूप मतलब रिंग बोलेंगे। तो सबसे पहले यहां पे काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला सबको पता है लूप का, half m v square one I omega square. I is the moment of inertia. Disc का क्या होता है, सेंटर से एक्सिस पास हुआ तो एम आर स्क्वायर, और ओमेगा मतलब क्या, we by are. इस बातों को याद रखना है बस। Half m v square half m r square. I की वैल्यू मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसका बच्चों, डिस्क का नहीं, वो रिंग का, रिंग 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 लूप मतलब। और ये v square by r square, ये ये मर गया बच्चों, ये होगा हाफ एम वी स्क्वायर और ये भी हाफ एम वी स्क्वायर, तो ये होगा एम वी स्क्वायर। लेकिन इसकी वैल्यू 8 जूल दिए, देखो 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 देखो, ये मतलब एम वी स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पे m v square is equal to eight joule लिख सकता हूं मैं, कोई टेंशन नहीं है। बात समझ में आ रही है? आ, चलो सर वही क्वेश्चन सेम टू सेम आप डिस्क के लिए है, तो half m v square one by two I, I moment of inertia disc का होता है m r square by two, m r square ये होता है रिंग के लिए और डिस्क के लिए ये, बाकी ये v square by r square omega की वैल्यू पुटअप कर रहा हूं, आर से आर को मरवा दो, ये बचा है मेरे पास half m v square one by two, यहाँ पे वन बाई टू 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 मतलब ये हो रहा है फोर, और ये एम वी स्क्वायर बचा ओनली। मतलब बच्चों इसको टू से करोगे तो two by four m v square, क्या कर रहा हूं एलसीएम, मतलब बच्चों three by four m v square. दिखाई तो दे रहा है बच्चों, नहीं तो मेरा लिखना चालू आपको ना दिखाई दो। बच्चों देखो ये हो रहे बेस सेम, इसलिए two plus one three, four as it is, ये एम वी स्क्वायर। तो चलो बच्चों यहाँ पे three by four m v square की वैल्यू एट है, तो एट डालो तो ये टू जा टू थ्री जा सिक्स जूल, मतलब बी ऑप्शन करेक्ट है बच्चों। समझे? ये लूप मतलब रिंग के लिए है और ये डिस्क के लिए, मुझे डिस्क का यहां पे एनर्जी निकालनी है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ डिस्क निकालनी है। काइनेटिक एनर्जी ऑफ लूप दी वाली है एट जूल।
समझे? कोई टेंशन है? सिमिलर क्वेश्चंस होते हैं, थोड़ा सा दिमाग चलाना पड़ता है, जो कि दिमाग अपने पास होता है, लेकिन हम सही तरीके से कैसे इस्तेमाल करते हैं। अब मुझे बताओ, नेक्स्ट सवाल है आपके पास रहा आपके ये स्क्रीन पे, तो चलो, a body of radius R mass M is rolling smoothly, smoothly roll हो रहा है, स्पीड v दिए वाला है on a horizontal surface, then the rolls of hill maximum height h है, और वो हाइट कितनी है three v square by four g, then the body at which the following types, कौन सी होगी? ये सॉलिड है, डिस्क है, होलोस्फीयर या रिंग है। मतलब बच्चों ये है, यहाँ पे स्लाइड हो रही है, ये चीज होगी कोई भी, जो भी होगी बताना। ये एच है, ये एस है, वेलोसिटी इनिशियल जीरो है और ये रोल डाउन कर रही है। कौन सी चीज होगी इसमें से कि जो ये चीज यहां पे रखी वाली और सॉलिड है, डिस्क है, कौन है पहचानना है, पहचान कौन है। तो यहां पे जो चीज रहती है, यहां पे होता है पोटेंशियल एनर्जी और is equal to kinetic energy of rolling, क्योंकि ये रोल हो रही है तो kinetic energy of rolling motion का formula half m v square bracket में one plus k square by r square. कोई शक है मेरे भाई लोग? और पोटेंशियल एनर्जी जो होती है, यहां पे डायरेक्टली लिख रहा हूं मैं एम जी एच, एम से एम को मारवा दो, जी हाइट दी वाली है three v square by four g, यहां पे half v square one plus k square by r square. मुझे लगता है यहां पे बच्चों v से v को मारवाना चाहिए, g से g को मरवाना चाहिए, और ये 2 से 2 मतलब three by two is equal to one plus k square by r square, इतना ही बचा है। अगर बच्चों मैं यहीं इसको यहीं रखूं, इसको इधर रखूं, तो मैं लिख सकता हूं के स्क्वायर माइनस, सॉरी यही रखो, इसको माइनस करो इधर से थ्री बाई टू से माइनस वन। मेरी बात समझ में आ रही? इसको इधर ला लिया बच्चों तो प्लस का माइनस होता है, तो k square by r square यहां पे हाफ। समझ में आ रहा है? अगर जिन बच्चों को ये याद है डायरेक्टली तो डिस्क बोल सकता है, क्योंकि k square by r square half ये वैल्यू है डिस्क के लिए। हाँ सर डिस्क ही है, लेकिन जिन बच्चों को तो भी नहीं समझ में आ रहा है उनके लिए भी मेरे पास थोड़ा सा और ज्यादा कैलकुलेशन करते हुए उसको एंड अप कर सकता हूं। कैसे सर बताओ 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 बताओ। चलो आप लोगों को नोट डाउन करते रहना, अगर नहीं किया तो पीछे जा सकते हो। देखो के स्क्वायर बाय आर स्क्वायर ये हाफ है, तो के स्क्वायर ये आर स्क्वायर बाय टू लिख सकता हूं। मुझे बता दोनों तरफ एम से मल्टीप्लाई कर सकता हूं, ये इसी को मोमेंट ऑफ इनर्शिया कहते हैं। और m r square by two ये फार्मूला किसका है मेरे भाई लोग? ये है डिस्क का। अगर सेंटर से एक्सिस पास हो तो बराबर है, इसको अगर टायर हो डिस्क जैसे उसको ऐसे तो सेंटर से ही एक्सिस पास होता है और ये चक्का गोल गोल घूमता है। मतलब बच्चों ये जो चीज नीचे आ रही है इंक्लाइंड प्लेन से वी स्पीड से आ रही है वो डिस्क है, डिस्क नाम का है। यहां पे जो भी इंक्लाइंड प्लेन पे जो मूव होने वाली जो चीज है वो डिस्क है।
ये फार्मूले से मतलब थ्योरेटिकली सवाल लगता है लेकिन होता नहीं है, कुछ कैलकुलेशन करना पड़ता है, समझे बच्चों? चलो फटाफट फटाफट नोट डाउन करते रहना, मुझे आगे भी बढ़ना रहता है। तो ये था बच्चों हमारा eklavya batch में rotational dynamics नंबर का फर्स्ट नंबर का चैप्टर। इसके बाद में थोड़ा फास्ट होने वाला है, थोड़ा तैयारी करना है और बोर्ड के लेक्चर बना के रखे आपके लिए। इसके बाद में कुछ एमसीक्यूज दे रहा हूं, उसको भी सॉल्व करना है अच्छी तरह से। कोई प्रॉब्लम आता है तो मैं आपको सॉल्व करके एक सेशन रखने वाला हूं, स्पेशली एमसीक्यू सॉल्विंग क्वेश्चंस। शायद मैं संडे को ट्राई करता हूं, अगर मिल जाता है टाइम तो संडे को ही हम लोग ट्राई करेंगे और बहुत बढ़िया सवाल आपके साथ में लाइव सेशन में सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो बाय करता हूं बच्चों, शेयर करना, लाइक करना, न्यू है तो सब्सक्राइब भी करना और क्वेश्चन भी सॉल्व करना। चलो thank you and best luck for your future.